Hello Friends, कैसे हो आप सब लोग। मेरी चैनल इन्फो इन डेप्थ में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुबह में हम गर्म पानी पीते हैं तो इसके क्या health बेनिफिट्स होते हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, जिसमें मेन है हमारा इंटेस्टाइनल फ्लोरा, मतलब कि इंटेस्टाइनल रिलेटेड हमें जो प्रॉब्लम रहते हैं उसमें हमारा गर्म पानी सुबह लेने से कितना फ़ायदा होता है और हमारी फैट को कैसे हम दूर कर सकते हैं और जो मोटापे के शिकार होते हैं उन लोगों के लिए कैसे बेनिफिट होता है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। अब आगे हम देखते हैं, तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर वाटर कंटेंट कितना होता है, उस हिसाब से हम पहले देखते हैं। तो जो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग रहता है उसके अंदर 60 to 63 percent water body water पूरे बॉडी के अंदर होता है बाय वेट। और अगर उसके स्पेसिफिक पार्ट के हिसाब से देखा जाए तो उसमें ब्रेन का 75 परसेंट पार्ट वाटर का होता है, बाद में ब्लड का 83 परसेंट, उसी तरह से सबसे कम वाटर बोन्स में होता है और सबसे ज़्यादा लीवर में होता है। अभी हम देखते हैं उसके बाद के मेन मेन बेनिफिट्स के बारे में। तो सबसे पहला है constipation, कि गर्म पानी सुबह सुबह हम पीते हैं तो जो constipation की तकलीफ रहती है उन लोगों के लिए कैसे हेल्पफुल रहता है कि जो हमारे बाउल बाउल का जो मूवमेंट रहता है उसको वो रेगुलाइज करने में हमारी मदद करता है। बाद में सेकंड थिंग है हम जो डीकंजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम, मतलब कि हमारा जो नाइजल कंजेशन रहता है या तो जो हमारा थ्रोट का जो प्रॉब्लम रहता है, गला ख़राब होना सुबह सुबह ठंडी की ठंड की वजह से, उन सब में हमारा डिकंजेशन के लिए हमें फ़ायदेमंद रहता है। बाद में तीसरा है हमारा डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करता है। जैसे मैंने पहले ही बताया कि हमारा बॉयल सिस्टम को वो रेगुलाइज करता है, उसकी वजह से हमारा डाइजेशन सिस्टम पूरा अच्छे से वर्क करता है और हमारे हंगर को भी इंक्रीज़ करने में हमारी मदद करता है। बाद में आगे देखता है कि डिटॉक्सिफिकेशन। तो डिटॉक्सिफिकेशन के लिए अगर नींबू, जैसे कि नींबू है, बाद में जिंजर है, कुकुम्बर है, उन लोगों में वो सब में आ, सबसे ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा रहती है जो हमारे बॉडी को डिटॉक्स करने में हमारी मदद करता है। तो उसके साथ हम अगर गर्म पानी का यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से उसका एब्जॉर्प्शन बढ़ जाता है बॉडी के अंदर और हमें उसका मैक्सिमम फ़ायदा मिल सकता है और डिटॉक्सिफिकेशन की प्रोसेस अच्छे से हो सकती है। और लास्ट में है फैट बर्न। तो जो मोटा मोटेपा का शिकार है उन लोगों के लिए गर्म पानी के साथ अगर नींबू को सुबह सुबह पिया जाए तो हमारी जो इंटेस्टाइनल की जो बेली की जो फैट रहती है उसको बर्न करने में हमारी मदद करता है और हमें फैट बर्न होने में हमारी मदद करता है। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आगे शेयर ज़रूर करना और हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.